बढ़ती महंगाई पर बीजेपी पर बढ़ से ए आई उजी अची बीजेपी सांसदों की पत्नियों से जाननी चाही महंगाई पर राए महंगाई को लेकर देश की वित्मंत्री से किया सीधा सबाई देश में रोजाना की तोर पर बढ़ता महंगाई का स्तर आम जन जीवन को अस्तिव्यस्ति की हुए आम आदमी सोच में है कि इस महंगाई की तोर से आखिर कैसे निप्टा जाए कैसे महंगाई से बचकर निकला जाए, कैसे इस बढ़ती महंगाई के प्रकोप को कम किया जाए लेकिन महंगाई तो महंगाई है, जुसका बोज आपकी जेब परपड़ना तय है, जुसका भारा को सहना ही पड़ेगा अब जब आम जमिता पोज सहेगी तो फिर सवाल भी करेगी सवाल सरकार से सवाल वित्त समालने वालों से जनता प्रस्त होगी तो फिर मौका विपक्ष के हाथ में भी तो होगा विपक्ष के हाथ मौका लग गया है सरकार से सवाद करने का और कॉंग्रिस तो इस बड़ती महंगाई के विरोत में सड़क पर ही आ गई अब All India United Democratic Front के अध्याक्ष मौलाना बदरुदीन अजमल महंगाई को लेकर केंद्र सरकार को आड़े हाथ हो गिया उन्होंने महंगाई के मुद्दे पर पहले तो देश की वित्तमंत्री को खिरा वित्तमंत्री निर्मला सीता रमन के लिए AIUDF के अध्याक्ष मौलाना बदरुदीन अजमल ने कहा भारत का पैसा वित्तमंत्री के पास है उन्हें कैसे पता लगेगा कि एक आम आदमी कितना घर्च करता है सीता रमन जी वित्तमंत्री है सारा पैसा उनके पास है वो रिजर्व बैंक की मालिक है उनको कैसे पता चलेगा बावर्ची जाकर कितने पैसे में क्या चीज लाता है किसी कापिनिट मंत्री को नहीं पता चलेगा घर कैसे चलता है उन्हें तो अच्छा खाला देखता है वित्मंत्री के बाद मौलाना बदरुदीन अजमन ने फिर बीज़पी के सभी मंत्री सांसदों को घेरा, उनोंने कहा भाजबा के किसी मंत्री के लिए महंगाई नहीं है, बीज़पी सांसदों को अपनी पत्नियों से पूछना चाहिए कि वो रसोई कैसे चला रही है, सरकार कुछ आई किस पर ध्यान दे रहीं तो 2024 में महंगाई सरकार को खा जाई एक तरह से मौलाना ने केंदु सरकार को 2024 के लिए चेता दिया बड़ती महंगाई को बीजेपी को फिर से सप्ता में आने के लिए खत्रे की घंटी बता दिया है मौलाना ने कहा महंगाई आस्मान छो गई है कुछ समय पहले महंगाई महंगाई करके ही भाजवा संक्ता में आई थी अब गरीबों की कमर टूट गő महलाएं घर नहीं चला पा रही गया सिलेंडर में नहीं रहा है । डीजल के दाम आस्मान छो रही है बाजार में सबसी दाजचावल सब महंगा हो गया है सो प्रतिशन से ज्यादा महंगा हो गया है फिर पिछले दिनों आसम के दो जिलों से 12 जिहादियों की गिरफतारी पर भी मौलाना से सबात किया गया उस पर उन्होंने साफ कहा हमें उनसे कोई सहनुभूती नहीं है। सरकार को उन्हें जहां भी मिले गोली मार देनी चाहिए। अगर मदर्सों में एक या दो खराब शिक्षक पाए जाते हैं तो सरकार को हिरासत में लेना चाहिए और जाच पूरी होने के बाद उन्हें उठा लेना चाहिए। वो चाहें जो करें। कुल मिलाकर मौलाना ने बढ़ती महंगाई पर तो सरकार को के रही साथी कई मदर्सों में आतंकी गतविधी का जराभी समर्थन करने से मौलाना ने इंकार कर दिया है। बलकि शूट एट साइड की बात नहीं है। वैसे आप मौलाना की बातों से कितना इत्फाक रखती हैं महंगाई पर वितमंत्री का तो छोड़ दीजे लेकिन क्या अगर बीजेपी सांसदों की पत्नियों से पूछा जाएगा तो क्या वो महंगाई से त्रस्त दिखाई देंगी इस सवाल पर आपकी राय हमें कमेंट कर जरूर बता है आज महंगाई फिर आस्मान पे गई गरीबों का कमर तूड़ गया और तो अपना किचन नहीं चला पा रही है बाजार से सबजी, दाल, बिंडी, तरकारी, चावल इस सब चीजे महंगी होगी और महंगी नहीं बलके इनके आठ साल में कम से कम 100% से ज़्यादा महंगी होगी गेस का सिलिंडर नहीं मिलना है भाव उसका आस्मान पे पहुँच गया डीजल का भाव आस्मान पे चल जा इसलिए गौर्णमेंट को इसके ओपर सिहार ध्यान आचिते के सीता रमंदी हमारी फाइनेस मिनिस्टर है फाइनेस मिनिस्टर का मतलब यह कि पूरे इंडिया का पैसा उनके पास है वो रिजर्बेंक की मालिक है उनको कैसे बता जलेगा बावर्ची जागे कितना पैसे में क्या चिद लाए उनको तो पता ही नहीं किसी केबिनेट मिनिस्ट को बता नहीं चेलेगा उसका बजार कितने रुपे में आता है उनको तो टाइम पे खाना अच्छा मिलना चाहिए या कोई पार्ट भी बड़े कर्पोरेर हैस वाले ले जाए और मिनिस्ट्रों को दावत करा कि वो पता नहीं उदर कितना क्रोड रुपिया खर्चा हुआ बिल तो उनके पास नहीं आएगा इसलिए वो लोग तो खुश है कि जितना और बढ़े हमारी दावत और बढ़े तो इसलिए सितरह मंजने में किया है कहा है तो उनके जगे वो उनकी चीज सच है कि वो उनको तो फ्री मिलना है वो महंगाई की क्या बात करते है अरे जब दुशर रुपिया था बिस रुपिया देना पड़ेगा तब ही तो महंगाई ना महंगाई का है उनके पास किसी मिनिश्टर के लिए मेंगाई नहीं है मैं तो बोलूँगा बीजे बी के MPs लोग जिनको अपना घर का पैसा खरीद के खाना पड़ता है वो इनसाफ से अपनी बीवियों से जाके पूछे वो किस तरीके से अपना किचन चला रही है इसलिए ये बहुत बुरा साइन है मोदी जी को और मंट जाए इसको पर ध्यान दे नहीं तो ये महंगाई शो सकता है 2024 में उनके सरकार को खा जाए